जिला Kishtwar में दर्दनाक सड़क हादसा। गहरी खाई में गिरी ओवरलोडेड टाटा सुमो। गाड़ी में सवार थे पंद्रह लोग। हादसे में दो लोगों की मौत और तेरह लोग घायल। इलाके में धड़ल्ले से चलते हैं ओवरलोडेड वाहन। जिला Kishtwar में कल देर शाम दर्दनाक सड़क हादसा हो गया। गुलाबगढ़ पाडर से हाको गांव जा रही टाटा सुमो, जिसका नंबर JK one seven seven three seven eight है, गहरी खाई में जा गिरी और इस हादसे में जानकारी के अनुसार दो लोगों की मौके पर ही मृत्यु हो गई, जिनमें एक डेढ़ महीने का बच्चा भी था और तेरह लोग घायल हो गए। इस हादसे को लेकर यह भी जानकारी सामने आई है कि सुमो में पंद्रह लोग सवार थे। बताया जा रहा है कि शाम के पांच बजे के समय ये सुमो गुलाबगढ़ से पंद्रह सवारियां लेकर हाको गांव के लिए रवाना हुई। गुलाबगढ़ से ही सुमो में सवारियां ओवरलोडेड थी, लेकिन किसी ने भी इस पर ध्यान नहीं दिया। जैसे ही सुमो कुंडेल गांव से आगे पहुंची तो वहां पर सुमो ड्राइवर गाड़ी पर से नियंत्रण खो बैठा और सुमो गहरी खाई में जा गिरी। हादसे का पता चलते ही स्थानीय लोग वहां पर इकट्ठा हो गए और घायलों को वहां से निकालकर सब जिला अस्पताल में ले जाया गया, जहां जानकारी मिली कि दो लोगों की मौत हो गई है और तेरह लोगों को उपचार के बाद Kishtwar जिला अस्पताल में रेफर किया गया, जहां उनका इलाज चल रहा है। बताया जा रहा है कि पाडर और आसपास के इलाकों में जितने भी छोटे बड़े सवारियों को ले जाने वाले वाहन हैं, उनमें ज्यादातर ओवरलोड चलते हैं और किसी का भी इन पर ध्यान नहीं है। यहां कुछ लोगों का यह भी कहना है कि एआरटीओ और ट्रैफिक पुलिस सिर्फ शहरों में बैठकर ही नाके लगाकर लोगों को यातायात नियमों के बारे में बताती रहती है, लेकिन दूर दराज के इलाकों में ओवरलोडिंग पर किसी का ध्यान नहीं है। जब कोई हादसा होता है तो मामूली सी औपचारिकताएं पूरी की जाती हैं और बाद में फिर वही हाल पहले जैसा हो जाता है। ऐसे में दुर्घटनाओं को रोकने के लिए प्रशासन कोई ठोस उपाय नहीं बना रहा है। हादसे में जो लोग घायल हुए हैं उनके नाम है मस्तराम, जो कि हाकू पाडर के रहने वाले हैं, इनकी उम्र तैंतीस वर्ष है। आशा देवी, ये भी हाकू पाडर की रहने वाली हैं, इनकी उम्र पच्चीस वर्ष है। इनमें सभी जो लोग हैं वो हाकू पाडर के ही रहने वाले हैं। कविता देवी, इनकी उम्र चौबीस वर्ष है। दौलत राम, इनकी उम्र बत्तीस वर्ष है। एक तीन साल की बच्ची भी है जिसका नाम बेबी है, ये भी हाकू पाडर की रहने वाली है। बोधराज हाकू पाडर के रहने वाले हैं, तैंतीस वर्ष इनकी उम्र है। मेला राम साठ वर्ष इनकी उम्र है। भूरी देवी, ये भी साठ वर्ष की उम्र है। धीरज राणा नौ वर्ष की उम्र है। सुभिता देवी, ये भी हाकू पाडर की रहने वाली है, तीस वर्ष इनकी उम्र है। आद्विक राणा दो वर्ष की उम्र है। हरनाम सिंह, ये भी हाकू पाडर के रहने वाले हैं, छत्तीस वर्ष उम्र है। अनजान कुमार, ये भी हाकू पाडर के रहने वाले हैं, अट्ठाईस वर्ष इनकी उम्र है। सभी घायल जो है वो हाकू पाडर के ही रहने वाले हैं। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है, लेकिन लोगों का कहना है कि ऐसे उपाय हो ताकि इन हादसों पर रोक लगाई जा सके।